श्री गणेशाय नमः। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन के कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है और इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं। इस दिन चंद्रमा की पोजीशन ठीक नहीं रहेगी। चंद्रमा इस दिन फोर्थ हाउस में रहेंगे। इससे आप इस दिन मानसिक तौर पर काफ़ी डिस्टर्ब रहोगे। मानसिक तौर पर डिस्टर्ब रहने के कारण आपके अच्छे भले काम किसी गलत डिसीजन से बिगड़ सकते हैं। इसलिए इस दिन आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचना चाहिए और कहीं निवेश करना है तो जोखिम नहीं उठानी चाहिए। अगर आप निवेश करना ही चाहते हैं, आपको जोखिम उठाना जरूरी है, तो किसी विश्वासु व्यक्ति से सलाह मशवरा जरूर करें। इस समय में सिर में दर्द, शिकायत या फिर कामों में मन ना लगने की शिकायत भी रह सकती है। इस दिन ग्रह नक्षत्र उतने बुरे भी नहीं है, लेकिन मानसिक परेशानियां गलतियां करवा सकती है। अगर आप सावधानी बरतते हुए किसी की राय लेकर महत्वपूर्ण कामों को करते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज आपका व्यापार अच्छा चलेगा, मुनाफा भी अच्छा ही होगा। आपके व्यापार में आप मेहनत करोगे और उसके मुताबिक आपको फल भी मिलेंगे। तो देखा जाए तो व्यापारियों के लिए दिन अच्छा ही है। इस दिन आप शॉपिंग कर सकते हैं, बड़ी खरीदारी भी कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के लिए समय अच्छा है। अगर नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो नौकरी पेशा लोगों के लिए भी समय अच्छा रहेगा। आपके बॉस और आपके सहयोगी आपसे खुश रहेंगे, आपका सहयोग भी करेंगे, लेकिन फिर भी वाद विवाद होने की संभावना बनी हुई है। आपको इस दिन ज़्यादा से ज़्यादा अपने कामों में बिजी रहना है, ज़्यादा बातें ना करें, अपने काम से काम रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस दिन आपको अपने काम के क्षेत्र में कर्म ज़्यादा करना होगा, लेकिन उसका रिजल्ट भी आपके लिए अच्छा ही रहेगा। आर्थिक स्थिति के हिसाब से ये दिन आपके लिए अच्छा है। आपकी आर्थिक स्थिति इस समय में मजबूत रहेगी। इस समय में अगर आप नौकरी ढूंढ रहे हैं तो आपको मन मुताबिक जॉब भी मिल सकती है, लेकिन प्रयास करना पड़ेगा। इस समय में आपको आपके कर्म के ही फल मिलेंगे, बिना कर्म किए फल नहीं मिलेगा। इस समय में जो लोग अपनी जन्मभूमि से दूर हैं उन्हें अच्छे लाभ मिलेंगे। जितना ज़्यादा जन्मभूमि से आप दूर रहेंगे उतना ज़्यादा अच्छा फल आपको प्राप्त हो सकता है। अगर स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स आज थोड़े डिस्टर्ब रह सकते हैं, पढ़ाई में मन ना लगने की शिकायत रह सकती है, मन में कई प्रकार के विचार आ सकते हैं, मन भटकने की भी पूरी संभावना रहेगी। इस समय में हल्का भोजन करना आपके लिए अच्छा रहेगा और अगर तनाव महसूस हो तो एक दो मिनट तक डीप ब्रीदिंग जरूर करें। इससे तनाव को दूर करने की कोशिश की जा सकती है। दोस्तों, इस समय में अगर मैरिड लाइफ की बात करते हैं तो मैरिड लाइफ बढ़िया रहेगी। एक दूसरे के बीच प्यार बढ़ेगा, अच्छा तालमेल रहेगा, घर में खुशनुमा माहौल रहेगा, दिन काफ़ी अच्छा जाएगा। अगर पर्सनल लाइफ की बात करें, लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ के लिए भी दिन बहुत अच्छा रहेगा। अपने पार्टनर को हमेशा खुश रखने की कोशिश जरूर करें और ध्यान रहे कि आपकी किसी गलत हरकत से पार्टनर को दुख ना पहुंचे। वो रिश्ते असल में रिश्ते होते हैं जहां सच्चा प्यार होता है, और जहां सच्चा प्यार होता है वहां खुद से ज़्यादा अपने पार्टनर की चिंता होती है।
और वो रिश्ते आसानी से टूट भी नहीं सकते और ये चीज़ें अपने आप होती है। आज के दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, शारीरिक तौर पर बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन मानसिक तौर पर कमज़ोर हो सकता है। इस दिन आप छोटी सी बात पर भी भड़क सकते हैं, आप झगड़ा कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें तात्कालिक है। इन सब चीज़ों पर ध्यान ना दें, इन्हें ज़्यादा सीरियसली ना लें। थोड़ा ध्यान ज़रूर रखें ताकि आपके हाथ से कोई बड़ा नुकसान ना हो। आज के दिन के लिए सफ़ेद रंग का इस्तेमाल करना आपको बहुत अच्छा रहेगा और दो नंबर इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, इस दिन कुछ उपाय करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर आप लगाते हैं तो आप शांत रहोगे, झगड़े होने के कोई चांसेस नहीं रहेंगे, दिन काफ़ी अच्छा जाएगा। साथ ही मंदिर में एक रुपए का सिक्का जरूर डालें और भगवान से और भगवान से आपके लिए और आपके अपनों के लिए प्रार्थना जरूर करें। दोस्तों, प्रार्थना में काफ़ी शक्ति होती है। अपनी प्रार्थना पर हमें विश्वास होना चाहिए।